हेलो दोस्तों मैं हूँ रेविन कुमार और आप देख रहे हैं WiFi दोस्त चैनल जी हैं दोस्तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने instagram आईडी को किस तरह से प्रावेट कर सकते हैं और आप अगर Instagram account को private रखते हैं तो आपको क्या-क्या फाइदा होने वाला है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, अगर आप अपने Instagram ID को private रखते हैं, तो कोई भी unknown person आपको direct follow नहीं कर पाएगा, और आपका photo वीडियो कोई भी unknown person नहीं देख पाएगा, जो आपका friend रहेगा, वही आपका photo वीडियो को देख पाएगा, तो चलिए अब बताते हैं कि आप अपने Instagram account को किस तरह से private कर सकते हैं, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको नीचे में, आपको right side में एक आपको profile वाला option दिख रहा होगा, इस profile वाले option में टैप करना ह है, टैप करने के बाद यहां पर आपका profile सो हो जाएगा, आपको ऊपर में three dot दिख रहा होगा, इस वाले option में जाना है, और three dot के नीचे में सबसे आपको एक setting का option दिख रहा होगा, आपको इस setting वाले option में जाना है, और setting वाले option से आने के बाद आपको ऊपर से तीसरे number में एक आपको प्राइवेसी का उप्शन दिख रहा होगा तो इस प्राइवेसी वाले उप्शन में जाना है और उसके नीचे आपको यहाँ पे एकाउंट प्राइवेसी का उप्शन दिख रहा होगा आपको इस एकाउंट प्राइवेसी वाले उप्शन में टैप करना है टैप क ओके करना और यहां पर आपको रिसीफ फोलोवर्स में आपको किलिक कर देना है तो यहां पर आपका एकाउंट प्राइवेट हो चुका है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आपका एकाउंट प्राइवेट हो चुका है बस आपको थी डॉट में जाना है सेटिंग में जाना प्राइवेसी में जाना एकाउंट प्राइवेसी में जाना यहां पर देखिए आपका एकाउंट प्राइवेट हो चुका है लेकिन मैं नहीं करूंगा तो मैं इसे फिर वापस ले लेता हूं तो आप इस तरह से अपने इस्टाग्राम एकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार विजिट कियें चैनल को सस्क्राइब करकर बेल नोर प्रेसे दवा दिजिएगा और आप हमसे कोई भी सवाल कोई भी बात पूछना चाहते हैं कोई बात करना चाहते हैं आप हमसे बात कर सकते हैं इस्टाग्राम आईडी में लिंक मिलेगा वीडियो के नीचे में आप जाएं और हमें आप फोलो जरूर कर ले तो बस आज के लिए इतना ही जयाहिन वंदे मातरम